उधारन साथ बहुपदो 3x धन 4 रिन 5x की घाद दो 5 धन 9x तथा 4x रिन 17 रिन 5x की घाद दो का योगफल ग्यात कीजिए एवं योगफल से प्राप्त बहुपद की घाद बताईए आईए देखे हम रिन 5x का घाद 2 धन 3x धन 4 या पहला बहुपद जो की हम इसे घटे क्रम में लिखे है घादो के घटे क्रम में फिर धन 9x धन 5 या हमारा दूसरा बहुपद और तीसरा बहुपद रिन 5x का घाद 2 धन 4x रिन 17 इन तीनों बहुपदों को हमें जोड़ना है तो यहां सबसे पहले हम गुणांक रिन 5 रिन 5 को हम कुष्टक में लिखेंगे और इनके चरांक x का घाद 2 को उभैनिष्ट लेंगे धन अब x का गुणांक हमारे पास है तीन धन 9 धन 4 जो की एक कुष्टक में रहेंगा और इनका उभैनिष्ट चरांक x कुष्टक के बाहर अब अंत में हमारे स्थिरांक 4 धन 5 रिन 17 को हम एक कुष्टक के अंदर लिखेंगे इसके बाद हम रिन 5 रिन 5 बराबर रिन 10 एकस का घाद 2 धन 9 तीन 12 बारा चार 16 एकस धन 4 धन 5 नौ 9 रिन 17 बराबर रिन 8 जो कुष्टक के अंदर लिखेंगे बराबर रिन 10 एकस का घाद 2 धन 16 एकस धन गुणित रिन 8 इस तरह से हमने बहुपदों को का योग देखा यहां बहुपद के योग में रिन 10 एकस का घाद 2 धन 16 एकस रिन 8 का चरांक एकस की सबसे बड़ी घाद 2 है अता इस बहुपद का घाद 2 होगा बहुब से काया लँपद का तरह से कके fundament करे रिन 10 एकस कि यह गुपद का बहुपद कैस के दräum